अपने Tabassum Talkies को ज़रूर कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। आदाब, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी अपनी तबस्सुम और आप देख रहे हैं Tabassum Talkies.
प्यार के दामन से लिपटे हम कहाँ तक आ गए।
ओ, हम नजर तक चाहते थे, तुम तो दिल पर छा गए।
दोस्तों, उर्दू के बहुत मशहूर शायर थे ज़ौक़, उनका ये शेर सुनिए। लेकिन शेर सुनाने से पहले मैं आपको बता दूं कि ज़िंदगी को कहते हैं हयात और मौत को कहते हैं क़ज़ा। अब ये शेर सुनिए। लाई हयात आए, लाई हयात आए, क़ज़ा ले चली चले, अपनी खुशी ना आए ना अपनी खुशी चले। दोस्तों, आज जिस खूबसूरत हीरोइन की मैं बात कर रही हूँ, उन्होंने लव मैरिज की थी और वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी से बहुत खुश थीं। वो कहती थीं कि मेरे पति बहुत अच्छे हैं और मुझे बहुत ज़्यादा चाहते हैं। लेकिन जब लोगों को मालूम हुआ कि उस हीरोइन को खुद उसके पति ने मार डाला तो सबकी रूह कांप गई। और वो हीरोइन थी सईदा खान।
जवां जवां नई नई दुनिया, मुझे तो मिला ना रास्ता कोई हो, तुम्हें बढ़े चले गए तन्हा।
चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास में पैदा हुई थीं सईदा खान कलकत्ता में, एक मुसलमान ख़ानदान में। उनकी माँ का नाम था अनवर जा बेगम। उनके एक भाई भी थे और उनका नाम था मुनव्वर। सईदा खान की एक छोटी बहन भी हैं और उनका नाम है शगुफ्ता, और वो बहुत अच्छी राइटर हैं और कई बड़ी बड़ी फिल्में लिखी हैं जो बहुत कामयाब रहीं। सईदा खान को बचपन से ही फिल्मों में काम करने का बहुत शौक़ था और ख़ास तौर पे वो हीरोइन बनना चाहती थी। इत्तेफाक की बात है कि एक फंक्शन में उनकी मुलाकात हो गई मशहूर producer, director, writer H S Ravel से। रावेल साहब ने सईदा खान को देखा और कहा, तुम मेरी फिल्म में काम करोगी? सईदा बहुत खुश हो गई और कहने लगी, हाँ हाँ ज़रूर करूँगी। और उसके बाद सईदा खान अपनी माँ के साथ कलकत्ता से मुंबई आ गई। मुंबई आते ही सईदा खान को एच एस रावेल साहब ने फ़ौरन अपनी फ़िल्म के लिए साइन कर लिया बहैसियत हीरोइन उन्नीस सौ इकसठ में, और उस फिल्म का नाम था कांच की गुड़िया। और उसी फिल्म में सईदा खान के साथ पहला ब्रेक दे दिया बहैसियत हीरो Manoj Kumar को।
आपने कहा था ना आपके एक मामा है।
हैं तो, पर वो पाकिस्तान रहते थे।
अब कहाँ है कुछ पता नहीं। मेरी किसी भी चिट्ठी का जवाब नहीं दिया उन्होंने।
फिल्मों में Sayeeda Khan की शुरुआत तो बहुत अच्छी रही। उन्होंने कई बड़े बड़े हीरोज़ के साथ काम किया, जैसे Pradeep Kumar, Manoj Kumar और Kishore Kumar.
जैसे दिल में आरज़ू और तन में जान, जहाँ जहाँ
हम वहाँ वहाँ हैं,
जहाँ जहाँ
हम वहाँ वहाँ।
लेकिन अफसोस कि बाद में उन्हें बड़ी बड़ी फिल्में नहीं मिली, इसलिए उन्होंने छोटी छोटी फिल्मों में, बी और सी ग्रेड फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया।
क्या बताऊं हुस्न के शहजादे, जब से तुम्हारा जलवा देखा है बस नींद ही हराम हो गई है।
नींद हराम हो गई है?
हाँ, और बाग में करार पाने गई तो हर फूल, हर पत्ता, हर डाली में तुम ही तुम नजर आए, और यहाँ आई तो दिल और भी धड़कने लगा।
Sayeeda Khan बहुत जिंदा दिल थी, बहुत जोवियल थी और उन्होंने अपनी सहेलियों का एक ग्रुप बनाया हुआ था और उस ग्रुप में थी Mumtaz, उनकी बड़ी बहन मलिका, मैं, बेबी नाज, इंद्रानी मुखर्जी और परवीन चौधरी। हम लोग अक्सर मिला करते थे, साथ में खाते थे, पीते थे और बहुत सारी गेम्स खेलते थे और बहुत ज़्यादा एंजॉय करते थे। और मज़े की बात तो ये है कि नाइनटीन सिक्सटी टू में मशहूर producer, director, writer J B H Wadia ने एक फ़िल्म बनाई थी और उस फिल्म का नाम था मैं शादी करने चला, और वो पांच सगी बहनों की कहानी थी। और उस फिल्म के जो डायरेक्टर थे रूप शोरी, उन्होंने हम पांचों सहेलियों को हीरोइन बना दिया उस फिल्म में। ये तो हम आपको बता ही चुके हैं कि Sayeeda Khan ने लव मैरिज की थी। उनके पति का नाम था ब्रिज सदाना और वो बहुत मशहूर प्रोड्यूसर, डायरेक्टर और राइटर थे और कई बड़ी बड़ी सुपरहिट फिल्में उन्होंने बनाई थी और वो भी बड़े बड़े स्टार्स को लेकर, जैसे चोरी मेरा काम, ये रात फिर ना आएगी और विक्टोरिया नंबर दो सौ तीन।
तो बेचारे बिना सहारे, देखो पूछ पूछ कर हारे, बिन ताले की चाबी लेकर फिरते मारे मारे। मैं हूँ राजा ये है राना, मैं दीवाना ये मस्ताना, दोनों मिलके गाए गाना। ओ हसीना ओ जरा रुक जाना।
Sayeeda Khan के दो बच्चे हैं, एक बेटी नम्रता और एक बेटा Kamal Sadanah. और Kamal Sadanah हीरो है।
तुझे ना देखूं तो चैन मुझे आता नहीं है, एक तेरे सिवा कोई और मुझे भाता नहीं है। कहीं मुझे प्यार हुआ तो नहीं है, कहीं मुझे प्यार हुआ तो नहीं है।
Kamal Sadanah कहते हैं कि इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे मेरे लिए बहुत मुबारक दिन था, क्योंकि उस दिन मेरा जन्मदिन था और मैं अपने दोस्तों के साथ ऊपर बेडरूम में पार्टी मना रहा था, पार्टी कर रहा था और बस यहीं से मेरी तकदीर ने पलटा खाया और देखते ही देखते सारी खुशियाँ मातम में बदल गईं। मेरे माँ बाप हमेशा आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे। उस दिन भी दोनों लड़ने झगड़ने लगे। मेरे पापा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया। मेरे पापा बहुत ज़्यादा तैश में आ गए और उन्होंने बहुत ज़्यादा शराब पी ली। शराब पीने के बाद उन्हें बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और उन्होंने गन हाथ में ले ली। मेरी माँ ये देख के बहुत घबरा गई, बहुत डर गई और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी और मेरे पापा ने मेरी माँ को शूट कर दिया। हम लोग गोली की आवाज़ सुन के जब नीचे आए तो मैंने देखा कि मेरी माँ खून में लथपथ थी। मेरी बहन उसे बचाने के लिए आई तो मेरे पापा ने उसे भी शूट कर दिया और जब मुझे देखा तो मुझ पे भी गोली चला दी, लेकिन वो गोली मेरी गर्दन को छूते हुए निकल गई और मैं बेहोश हो गया। जब मुझे होश आया तो मैं हॉस्पिटल में था। मेरे दोस्तों ने मुझे बताया कि कमल, तुम्हारी माँ और तुम्हारी बहन अब इस दुनिया में नहीं रही। मैं घबरा गया। मैंने सोचा पता नहीं पापा का क्या हाल होगा। हम लोग फ़ौरन घर आए तो देखा कि पापा भी खून में लथपथ पड़े थे। उन्होंने अपने आप को भी शूट कर लिया था। Kamal Sadanah कहते हैं कि उस भयानक रात के बाद मैंने अपना जन्मदिन मनाना छोड़ दिया। कमल कहते हैं कि मुझे अपनी ज़िंदगी से नफ़रत हो गई। मैं जीना नहीं चाहता था, लेकिन मुझे जीना पड़ा। दोस्तों, सब लोग जानते हैं कि वक्त के साथ साथ हर ज़ख्म भर जाता है। उस भयानक हादसे के बाद ग्यारह साल बाद Kamal Sadanah ने शादी कर ली। उनकी बीवी का नाम है लीज़ा और वो बहुत अच्छी हैं। कमल के दो प्यारे प्यारे बच्चे भी हैं, एक बेटा और एक बेटी। बेटे का नाम है अंगद और बेटी का नाम है नम्रता। और अपनी बहन की याद में कमल ने अपनी बेटी का यही नाम रखा है। आजकल Kamal Sadanah अपने परिवार के साथ बहुत खुश हैं। तो दोस्तों, ऐसी बातें भी मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। आप देखते रहिए Tabassum Talkies, करते रहिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।